नमस्कार, पोषण ट्रैकर ऐप में ये जो AWC इंफ्रास्ट्रक्चर का option आप लोग देख रहे हैं, जिसमें आंगनबाड़ी केंद्र की विवरणी भरनी होती है, तो हमने आपको एक वीडियो में बताया था कि इस पोषण ट्रैकर ऐप में कुछ अपडेट आए थे, जैसे इन्फेंटोमीटर और स्टेडियोमीटर भरने का। तो अगर आप लोग उसको भर चुके हैं तो फिर से इस पोषण ट्रैकर ऐप की जो AWC इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसमें चार नए option को जोड़ा गया है। वो चारों नए option क्या हैं और उसको कैसे भरना है, जैसे कि इन्फेंटोमीटर और स्टेडियोमीटर और जो बच्चों के मापने हेतु जो यंत्र दिए गए थे, तो आंगनबाड़ी सेविकाएं बोल रही थी कि अगर वो मशीनें ख़राब हो जाएं तो उसकी जानकारी हम कैसे भरेंगे। तो फाइनली पोषण ट्रैकर ऐप में चार नए option को जोड़ दिया गया है, जिसमें आप उसकी जानकारी भर सकती हैं कि आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे वो जो मशीनें हैं ख़राब है तो उसको भी भर सकती हैं और उसकी कंडीशन अच्छी है तो उसकी भी जानकारी आप इसमें भर के अपने विभाग में जमा कर सकती हैं। तो वीडियो में आप लोग बने रहिए, वीडियो को आप लोग बिना स्किप किए कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। उससे पहले आप सभी से एक और बातें शेयर करना चाहूँगा। जैसा कि आंगनबाड़ी सेविकाओं को पोषण ट्रैकर ऐप में बेनिफिशरी वाले कैटेगरी और होम विजिट शेड्यूल का जो डाटा है वो ओपन ही नहीं हो पा रहा है, तो उसके लिए देखिए क्या करना है कि ये जो डाटा है आपका जल्दी से ओपन होने लगे। सबसे पहले देखिए हम यहाँ पे आपको ये सभी लाभार्थियों का डेटा खोल के दिखा दे रहे हैं, ये कैसे एकदम जल्दी से ओपन हो रहे हैं। देखिए हम गर्भवती महिला की लिस्ट को ओपन किए तो एकदम जल्दी से ओपन हो गया। फिर स्तनपान कराने वाली महिलाओं की कैटेगरी ओपन किया, वो भी ओपन हो गए। यहाँ पे जीरो से लेकर छः महीने के बच्चों की भी कैटेगरी ओपन हो जा रही है। छः महीने से तीन साल वाले बच्चों की भी कैटेगरी ओपन हो जा रही है। तीन से छः साल वाले बच्चों की भी कैटेगरी ओपन हो जा रही है। यानी कहने का मतलब है कि पोषण ट्रैकर ऐप अब एकदम नॉर्मल से काम करने लगा है। आप कुछ भी इसमें चेंजिंग करना चाहें, नया बदलाव करना चाहें तो आप इजीली कर पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं एकदम फास्ट में ये सभी डेटा ओपन हो रहे हैं। तो आपको क्या करना है कि ये आपके पोषण ट्रैकर ऐप में इस प्रकार से लाभार्थियों के डेटा ओपन होने लगे। तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, जैसा कि अगर आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में आ, इस प्रकार की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो आपको क्या करना है। तो अगर आपके पोषण ट्रैकर ऐप में जिस भी कैटेगरी में ये लाभार्थियों का डेटा ओपन नहीं हो पा रहा है तो उसको आप लोग ओपन कीजिएगा। ओपन करने के बाद ये जो लोडिंग का option दिखाता है तो आपको यहाँ से बैक नहीं करना है, आप लोग इसको ऐसे ही छोड़ दीजिएगा। तो कुछ मिनटों के बाद आपकी ये जो लोडिंग है वो कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद आप दिन में कभी भी वर्क करेंगे तो आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। हमने भी ऐसा ही किया। हम यहाँ पे आपको बता दें कि हम रात को लगभग ग्यारह बजे करीब में ये वीडियो बना रहे हैं और रात को दस बजे हम ऐसा काम किए तो हमारा ये सभी लाभार्थियों का डेटा एकदम जल्दी से ओपन होने लगा। अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। मैं यहाँ पे होम विजिट वाले कैटेगरी में भी आपको दिखा देता हूँ कि किसी भी लाभार्थियों की कैटेगरी हम लोग ओपन कर रहे हैं तो इस प्रकार से एकदम फास्ट में ओपन हो जा रहे हैं। कोई भी अब ट्रबल नहीं है इस पोषण ट्रैकर ऐप में। यहाँ पे देख सकते हैं तो इस प्रकार से आप लोगों के साथ भी प्रॉब्लम है तो ये काम आप लोग कीजिए, आपका हंड्रेड परसेंट आपकी जो लाभार्थियों का कैटेगरी है वो ओपन होगा। जैसा कि अब बच्चों की कैटेगरी में या किसी भी लाभार्थियों की कैटेगरी में कुछ भी चेंज करना चाहें या उसमें अपडेट करना चाहें तो अब इजीली कर पाएंगे। जैसे कि विकास की जो ग्रोथ मॉनिटरिंग है, यानी ग्रोथ मॉनिटरिंग की भी लिस्ट नहीं ओपन हो पा रही थी, वो भी अब ओपन होने लगी है। तो इस प्रकार से आप लोग करेंगे तो आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। तो आइए अब हम लोग जानते हैं जो AWC इंफ्रास्ट्रक्चर यानी आंगनबाड़ी केंद्र की जो विवरणी है उसमें क्या कुछ बदलाव किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो थर्ड नंबर फॉर्म है, बिल्डिंग की सुविधा का विवरण, जैसे कि वो जो मशीनें आप लोगों को उपलब्ध कराई गई है उसकी स्थिति कैसी है, ठीक है या ख़राब है, उसका भी विवरण आप सभी को इस थर्ड वाले option में भरना होगा। तो आइए जानते हैं, यहाँ पे बिल्डिंग की सुविधा का विवरणी ओपन कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके द्वारा जो आंगनबाड़ी केंद्र की विवरणी है वो कब भरा गया है। यहाँ पे नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद देखिए weighing scale for mother and child, उसके जस्ट नीचे ही यहाँ पे एक नए option को जोड़ा गया है, वेटिंग स्केल फंक्शनल। फंक्शनल मतलब होता है कि कार्यरत। तो आपकी जो मशीनें हैं वो किस कंडीशन में है, उसका कंडीशन ठीक है तो आपको हाँ करना है, और कंडीशन ठीक नहीं है तो उसको यहाँ पे नहीं सेलेक्ट कर देना है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे दिया गया है वेटिंग स्केल फंक्शनल, तो वो मदर एंड चाइल्ड के लिए है, ये दूसरा मशीन है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे भी हाँ और नहीं करना है। जैसे कि जो कंडीशन है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे option सेलेक्ट करने हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हमने सभी विवरणी भरा हुआ है, इसलिए ये इस प्रकार के दिखा रहा है हाँ नहीं, जो भी हमने इसमें सेलेक्ट किया है वो दिखा रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं इन्फेंटोमीटर फंक्शनल और स्टेडियोमीटर फंक्शनल। तो जो मशीनें आप लोगों के आंगनबाड़ी केंद्र पर उपलब्ध है उसकी कंडीशन कैसी है, इसकी जानकारी आपको यहाँ पे भरनी होगी। तो चलिए सभी जानकारियों को भरते हुए हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे हम पहले हाँ करेंगे, जैसे कि ये मशीनों की कंडीशन ठीक है तो यहाँ पे हाँ सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे भी हम हाँ सेलेक्ट करेंगे, weighing scale functional, infantometer functional का जो option है उस पर भी हम हाँ सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे स्टेडियोमीटर फंक्शनल, इस पर भी हम हाँ ही सेलेक्ट करेंगे। तो सभी मशीनों की कंडीशन हमारे आंगनबाड़ी केंद्र पर ठीक है तो हम हाँ पे क्लिक कर दिए हैं। आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे कैसी है उस हिसाब से आप यहाँ पे भर सकते हैं। भरने के बाद यहाँ पे जारी रखे पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर इसमें अगर आप लोग को कोई भी चेंजिंग वगैरह करनी है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, वरना यहाँ पे लास्ट वाला जो option है इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे सबमिट कर देना है।
सबमिट आप जैसे ही करेंगे तो अभी यहाँ पे कुछ मैसेज लिख के आएगा, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं the community building failed is required. तो इस प्रकार के मैसेज अभी दिखा रहे हैं। जब ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी तो आपको ये जो option दिए गए हैं इन सभी को भर के फिर से सबमिट कर देना है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को अपने आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।